Hello dear students, last class में हमने डिस्कस किया था public sector banks, NABARD, SIDBI, इन सब के बारे में हम डिटेल में हमने डिस्कशंस किए थे। आज हम नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं, that is financial inclusion, वित्तीय समावेश क्या होता है। आजकल आपने लगातार ये न्यूज़ में सुना होगा कि गवर्नमेंट जो है वो financial inclusion के ऊपर काम कर रही है। What is financial inclusion? होता क्या है वित्तीय समावेश? सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही आती है। देखिए, आपको मालूम होगा कि हमारे देश की अगर हम बात करें तो कैश ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा होती हैं। हमारे देश में लगभग 97% जो ट्रांजैक्शंस है वो कैश ट्रांजैक्शंस है। उसका रीज़न है कि जो पब्लिक है, जो लोग हैं हमारे यहाँ के, जो इंडियंस हैं, वो सिस्टम के साथ जुड़े हुए नहीं हैं और जिस कारण से गवर्नमेंट की जो बेनिफिट्स होते हैं, गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती हैं, उनका बेनिफिट्स उन लोगों तक नहीं पहुंच पाता जो सिस्टम के साथ जुड़े हुए नहीं हैं। रूरल सेक्टर में रहते हैं या ऐसी जगहों पर रहते हैं जो दूर दराज के हैं और जिसका बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट के साथ या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के साथ जुड़ाव नहीं है। अब उन लोगों तक बैंकिंग फैसिलिटीज को या पब्लिक की गवर्नमेंट की जो स्कीम्स है उनको वहां तक किस प्रकार से पहुंचाया जाए, इसमें मदद करता है financial inclusion. Financial inclusion का अर्थ होता है each and every person should be the part of finance, यानी कि भारत का प्रत्येक नागरिक जो है वो भारत में वित्त का हिस्सा बने, क्योंकि ताकि जो अनप्रिविलेज्ड सेक्टर है वहां तक भी गवर्नमेंट की जो फैसिलिटीज हैं उसको आसानी से पहुंचाया जा सके, उसके अंतर्गत जो है काम किया जा सके। अब समस्या ये आती है कि इन लोगों तक जो रूरल सेक्टर में रहते हैं या भारत के ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां पर फैसिलिटीज को प्रोवाइड नहीं किया जा सकता, उन तक इन फैसिलिटीज को किस प्रकार से पहुंचाया जाए। अगर हम financial inclusion की बात करें, इसका बेनिफिट्स क्या है? जैसे मैंने बोला कि सभी लोगों को फाइनेंस के साथ जोड़ना, ये गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा इश्यू रहा है। अगर हम पिछले 10 से 12 सालों की पुरानी बात करें तो 10 से 12 सालों से हम लगातार इसके ऊपर काम कर रहे हैं कि लोगों को बैंकों के साथ जोड़ दिया जाए, क्योंकि जैसे ही हम लोगों को बैंकों के साथ जोड़ते हैं, financial inclusion में लोगों की हिस्सेदारी अपने आप ही बढ़ जाती है। लेकिन ये किया किस प्रकार से जाए, इसके बहुत से तरीके हो सकते हैं, लेकिन इसमें जो सबसे आसान तरीका होता है कि लोगों का बैंक खाता खुलवा दिया जाए। क्या होगा बैंक खाता खुलवाने से? सपोज कीजिए if a person doesn't have the bank account, in that case what will happen? If he saves some amount from his monthly expenditure, then what will he do? He will keep the money with itself and the flow of the money will be not in the market. यानी कि बाजार में जो आपने जो पैसा किसी व्यक्ति ने जो पैसा है वो सेव किया, वो बाजार में नहीं जाएगा, यानी कि मनी का फ्लो जो हो गया वो रुक गया। और यानी कि जनता, सरकार को ये पता ही नहीं चला कि आरबीआई को भी या ये कहीं पता ही नहीं चला कि मार्केट में <coughs> वास्तविकता में कितना पैसा फ्लो हो रहा है। इसी चीज को रोकने के लिए, देखने के लिए गवर्नमेंट चाहती है कि सभी लोगों का बैंकों में खाता खुलवाया जाए। इसका हम परफेक्ट एग्जांपल और भी ले सकते हैं। आपने देखा होगा कि अभी गवर्नमेंट सब्सिडीज की बात करें, गवर्नमेंट सब्सिडीज अंडर डीबीटी, भारत सरकार ने जितनी भी गवर्नमेंट सब्सिडीज हैं, गवर्नमेंट की जो छूटें मिलती हैं, उन सबको डीबीटी के अंतर्गत डाल दिया है। DBT means direct benefit transfer, direct benefit transfer, यानी कि जो सरकार का जो सब्सिडीज का आपका जो पैसा है वो डायरेक्ट अब आपको कैश नहीं मिलेगा, वो क्या किया जाएगा, गवर्नमेंट जो है उसको आपके खाते में डायरेक्ट भेजेगी। दो बेनिफिट्स हुए, एक जो सरकार जो आपको सब्सिडीज देने के लिए जो डायरेक्ट जो पहले आपको कैश सब्सिडी देती थी उसके लिए मिडिल मैन का प्रयोग करती थी, बिचौलियों का प्रयोग किया जाता था। अब जब खाते में डायरेक्ट पैसा जाने लगा तो गवर्नमेंट को जो है वो <coughs> जो मिडिल मैन्स हैं उनको पैसा देने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी, यानी कि गवर्नमेंट की इसके अंतर्गत सेविंग्स हो गई, यानी कि गवर्नमेंट का जो बजट डेफिसिट था उसको कंट्रोल करने में सरकार को एक बहुत बड़ी मदद मिली, क्योंकि ये पैसा सरकार जब खर्च करती थी, यानी कि सरकार का मनी का फ्लो जो होता था वो ज्यादा हो जाता था, यानी कि सरकार की जो सेविंग्स थी कम हो जाती थी और बजट डेफिसिट बढ़ जाता था। लेकिन जब गवर्नमेंट ने सब्सिडीज को डायरेक्ट खाते में डाला तो मिडिल मैन को जो पैसा दिया जाना था वो अब रुक गया, जिससे गवर्नमेंट की सेविंग्स भी साथ साथ बढ़ गई। प्लस इसके अलावा जब आपका खाता बैंक खाता, जब आपका पैसा जो सब्सिडीज का पैसा है जब वो बैंक खाते में गया तो इसका सिंपल सा अर्थ है कि मनी का फ्लो भी और अधिक तरीके से बढ़ गया, यानी कि बैंकों के पास लोन देने के लिए और अधिक पैसा आ गया, क्योंकि आपका जो पैसा पहले घर में रहता था वो मार्केट में फ्लो होने के लिए बैंकों में आ गया। अब समस्या यहां पर एक और बहुत बड़ी समस्या है कि लोगों को, खासकर जो दूर दराज के एरियाज में रहने वाले लोग हैं, जहां पर अभी गवर्नमेंट ज्यादा फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं की गई है, उन लोगों तक बैंकिंग फैसिलिटीज या गवर्नमेंट का जो financial inclusion सेक्टर है उसको किस प्रकार से बढ़ावा दिया जाए। इसके लिए सरकार ने एक योजना चलाई, आपको पता ही होगा, 28 अगस्त 2014, 28 अगस्त 2014 गवर्नमेंट ने एक योजना चलाई, प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट्स। सरकार ने अनप्रिविलेज सेक्टर के लिए, यानी कि जिन लोगों के पास कोई ज्यादा फैसिलिटीज अवेलेबल करने के नहीं है या जिनके पास मिनिमम बैलेंस रखने के लिए पैसा नहीं है, तब उन लोगों के लिए सरकार ने योजना चलाई, प्रधानमंत्री जनधन योजना खाता खोलने की योजना चलाई 28/8/2014, जिससे भारत में आपको पढ़ा भी होगा और आपको मालूम भी होगा, जिससे भारत में बैंक खातों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ी। और इसकी खासियत है that is, ये जो खाते खोले गए, नंबर 1 इसमें जो कंडीशन रखी गई that is without any minimum balance, यानी कि आपको अपने खाते में कोई न्यूनतम राशि रखने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि आप जो खाते हैं उन्हें जीरो बैलेंस पर खोल सकते हैं। पहली सुविधा रखी गई इसके अंतर्गत। और दूसरी रखी गई इजी अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस, और खाता खोलने के लिए आपका जो प्रोसेस है उसको बहुत ही सरल रखा गया ताकि अधिक से अधिक व्यक्ति जो है वो इसके साथ जुड़ सके। प्लस इसके अलावा देश में इन खातों को और अधिक प्रचलित करने के लिए गवर्नमेंट ने यहां पर दी overdraft facility, overdraft facility up to ₹5000, यानी कि यहां पर यदि आप अपना जनधन खाता खोलते हैं तो आपको यहां पर जो बैंक है आपके खाते के साथ 5000 रुपए की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी देता है। यानी कि यदि आपके पास खाते में 5000 रुपए तक नहीं है तो आप 5000 रुपए तक निकाल कर जो है उसको प्रयोग कर सकते हैं और बाद में जो है बैंक को लौटा सकते हैं। यानी कि बिना खाते में पैसा हुए भी आप ये फैसिलिटीज को अवेल कर सकते हैं। और जैसे ही ये योजना स्टार्ट की गई, भारत में बैंकों में तेजी से बैंक खातों की संख्या बढ़ने लगी और ये एक बहुत ही सक्सेसफुल योजना रही भारत सरकार की। लेकिन ये सब चीजें जो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए या शहरी क्षेत्रों के लिए है, लेकिन भारत के कुछ ऐसे सेक्टर भी हैं जहां पर अभी और अधिक फैसिलिटीज को प्रोवाइड करने की आवश्यकता है, अभी और अधिक बैंकों को साथ लोगों को जोड़ने की आवश्यकता है। देखिए एक फायदा और है, यदि आपका बैंक में खाता होता है और आपके जो ट्रांजैक्शंस हैं अगर वो कैशलेस ट्रांजैक्शन हो जाती हैं तो ब्लैक मनी को कंट्रोल करना भी एक बहुत ही सरल कार्य हो जाता है। यानी कि अगर हमारे देश में, ये आपको शायद पढ़ा भी होगा, हमारे देश में अभी रिसेंटली जो है जो कैशलेस ट्रांजैक्शंस हैं that is only around 3.5 और अराउंड मैक्सिमम अराउंड 4%। यानी कि हमारे देश में यदि टोटल 100 रुपीज की ट्रांजैक्शंस होती हैं तो उसमें से 96% जो ट्रांजैक्शंस हैं वो कैश ट्रांजैक्शंस होती हैं, जिस कारण से ब्लैक मनी को फ्लो करना सबसे अधिक सरल हो जाता है।
इसको रोकने के लिए अगर हम बैंक खातों के थ्रू ट्रांजैक्शंस को रेगुलेट करें तो ब्लैक मनी को कंट्रोल करने में एक बहुत ही सरलता रहेगी। प्लस इसके अलावा एक और बेनिफिट मिलेगा, that is fake currency, क्योंकि फेक करेंसी को रोकने में भी ये एक बहुत ही कारगर उपाय है।